हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं डग की सेप का एक सुन्दर सा प्लांटर इसके लिए हमने सबसे पहले एक ओल केम लिया है, यानि तेल का डिबबा इसे हम डग की सेप का आकार देंगे टिबबे की हैंडिल को डग की गर्दन का शेप देते हुए कुछ इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे सेम इसी तरीके से दूसरी तरब भी ड्रॉ करेंगे और इसे किसी धारदार कटर या चाकूच जो भी आपके पास अब लेबल हो उससे आप कट कर लेंगे देखिए हमारा डग की सेप का प्लांटर कट कर रेडी हो गया है अब हम इसे कलर करेंगे मैंने इसे कलर करने के लिए वाइट एक्रेलिक कलर लिया है जिसे स्पंज की हेल्प से कलर कर लेंगे सबसे पहले हम एक कोट कर लेंगे उसके बाद इसे सूखने के लिए रख देंगे फिर दूसरा कोट करेंगे देखे मैंने डबल कोट करके इसको ले लिया है अब हम इसकी चोच पर रड एक्रेलिक कलर यूज करेंगे कि अधर देखे लिए प्यूज कर दो ड़ आई इसकी चाहँज लिएे लाव नाते कि वेड़ीग कर दो एक हम एक दो आइगे लिए जाईटा आपे अगे लिया हम एक हम एक हम एक हम प्यूशने की तो आई कर दिए अब हम मारकर या ब्रेश की हेल्प से इसकी आँख को ड्रॉ कर लेंगे अब हमारा ड्क की सेप का प्लांटर बनकर रेडी होगे। थेंक इू फो वाछिंग, बाइ बाइ